छत्तीसगढ़ भाजपा के दिग्गज नेता और कुरुद से विधायक Ajay Chandrakar ने एक बार फिर से कई मुद्दों पर कांग्रेस को घेरा है। उन्होंने लोक सेवा आयोग के दफ्तर में सीबीआई की दबिश को लेकर कहा कि परीक्षा की विश्वसनीयता छत्तीसगढ़ से ही कटघरे में खड़ी हो गई है। गड़बड़ियों के समय कांग्रेस का शासन था और इसी समय छत्तीसगढ़ में परीक्षाओं में गड़बड़ी शुरू हो गई थी। इसके साथ ही छत्तीसगढ़िया ओलंपिक बंद होने के संबंध में विधायक Ajay Chandrakar ने कहा कि आगामी विधानसभा सत्र में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक को लेकर सवाल लगे हुए हैं। सदन में नए तथ्य सामने आएंगे। जब तक हम इसे परिणाम तक नहीं ले जाएंगे तब तक सवाल लगते रहेंगे। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का पैसा और राजीव युवा मितान क्लब का पैसा एक ही जगह खर्च हुआ है। दोनों के पैसे का जब तक हिसाब किताब नहीं होता तब तक चुप नहीं बैठेंगे।
आज परीक्षा लेने वाली संस्थाओं की विश्वसनीयता और परीक्षा की प्रक्रिया की विश्वसनीयता कटघरे में खड़ी होना छत्तीसगढ़ से ही शुरू हुई। संयोग से दोनों बार कांग्रेस का शासन था और कांग्रेस का मापदंड दिल्ली में नीट के मामले में अलग होता है और छत्तीसगढ़ में पीएससी के बारे में अलग होता है। कोई भी नेता कोई बोलने को तैयार नहीं है कि छत्तीसगढ़ पीएससी में कोई गड़बड़ी हुई है। कैसे कन्वर्जेंस हुआ है? छत्तीसगढ़ ओलंपिक का पैसा और राजीव मितान क्लब का पैसा, दोनों पैसा एक ही जगह खर्च हुआ है। ये जब तक साबित नहीं होगा और दोनों के पैसे का हिसाब किताब क्या है तब तक ये चलता रहेगा।
बता दें कि कांग्रेस की ओर से मानसून सत्र की अवधि बढ़ाने की मांग की जा रही है। इसे लेकर विधायक चंद्राकर ने कहा कि चरणदास महंत को सोचना चाहिए। भूपेश बघेल ने कितने दिनों का सत्र बुलाया था? विधानसभा अध्यक्ष थे तो उनकी भूमिका क्या थी? ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए जिसके लिए खुद दोषी हों। सबसे छोटा सत्र बुलाने का श्रेय अजीत जोगी और भूपेश बघेल के पास है। इन्होंने परंपराओं को दूषित किया है, उन्हें बोलने का कोई अधिकार नहीं है।
चरणदास महंत जी को सोचना चाहिए कि भूपेश बघेल जी ने कितने का सत्र बुलाया था, तीन दिन का सत्र बुलाया था एक बार, उस समय विधानसभा अध्यक्ष थे तो उनकी भूमिका क्या थी। इसलिए ऐसी बातें नहीं करना चाहिए जिसके लिए खुद दोषी हो।
तो आपको क्या लगता है मानसून सत्र की अवधि बढ़नी चाहिए या नहीं? हमें कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।